नमस्कार साथियों, उम्मीद करता हूं सभी साथी स्वस्थ और मस्त होंगे। साथियों, ये जानकर हैरानी होगी और ये हैरानी वाली बात इसलिए है क्योंकि आपने कई बार मूवी के अंदर देखा होगा कि पृथ्वी से बहुत सारे एस्टेरॉयड आकर टकराते हैं और एक तरीके से विनाश हो जाता है। ऐसा ही कुछ हो सकता है आने वाले सालों में, हो सकता है कि ऐसी घटना आपको देखने को मिल जाए, लेकिन तब तक जिंदा रहोगे तब देखोगे। बात कर रहे हैं आज हम Apophis की। देखिएगा, ये Apophis जो है नासा ने अभी जो है एक मिशन स्टार्ट किया इसके लिए। ये Apophis जो है हमारे पृथ्वी के बहुत नजदीक से गुजरेगा, लेकिन ये आज नहीं दो हज़ार उनतीस में गुजरेगा। क्या हो सकता है कि ये Apophis हमारी पृथ्वी से टकराएगा या नहीं टकराएगा, ये Apophis का इतिहास क्या है इसकी चर्चा करेंगे। साथ ही साथ एक क्षुद्र ग्रह क्या होते हैं, इनसे अगर किसी क्षुद्र ग्रह से पृथ्वी की टक्कर हो जाती है तो उससे क्या नुकसान हो सकता है, क्या कोई अगर क्षुद्र ग्रह हमारी पृथ्वी से टकराता है तो क्या उससे बचने के लिए हमने कोई मिशन वगैरह स्टार्ट कर रखे हैं क्या, इन सभी की हम चर्चा करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखना। शुरुआत करते हैं। देखो, NASA will do this when god of destruction asteroid Apophis come near Earth in two thousand nine twenty nine, यानी दो हज़ार उनतीस के अंदर जो है Apophis जो है पृथ्वी के बहुत नजदीक से गुजरेगा। ये फोटो आप देख रहे होंगे, देखिए तस्वीर के अंदर साफ दिख रहा है, यहाँ पे एक क्षुद्र ग्रह आपको दिखाई दे रहा है और ये पृथ्वी से लगभग टकराने की स्थिति में है। बात करते हैं, देखो प्यारे बच्चे, अप्रैल दो हज़ार उनतीस में पृथ्वी के नजदीक से गुजरेगा Apophis. अब ये क्षुद्र ग्रह का हमने नाम Apophis रखा क्यों है, इसके इतिहास की हम चर्चा करेंगे। नामक क्षुद्र ग्रह, अब एक क्षुद्र ग्रह क्या होते हैं इसकी भी चर्चा करेंगे। नासा तेरह अप्रैल दो हज़ार उनतीस को पृथ्वी के नजदीक से गुजरने वाले Apophis नामक क्षुद्र ग्रह का अध्ययन करेगा। नासा को जो नासा के द्वारा जो मिशन स्टार्ट किया गया है इसका नाम ध्यान आपको रखना है कि नासा का ओएसिरिस एपेक्स अंतरिक्ष यान जो है इसका अध्ययन करेगा। यानी जो नासा का एक विशेष अंतरिक्ष यान है जिसका नाम है ओएसिरिस एपेक्स जो है, ये अंतरिक्ष यान जो है इस क्षुद्र ग्रह का क्या करेगा, अध्ययन करेगा। देखिएगा, जनरली आपने ब्रह्मांड के अंदर बहुत सी चीजें पढ़ी होंगी और ब्रह्मांड का जो विस्तार है वो अनंत है। शायद मानव अगर अपना पूरा जीवन लगा दे तो इस ब्रह्मांड के पूरे जो भाग का है अध्ययन कर पाना बेमुश्किल है। ये केवल कपोल कल्पित बातें होती हैं और मानव की सोच आज मानकर देखें तो इस ब्रह्मांड के संबंध में बहुत छोटी है, क्योंकि आज हमने केवल क्षणिक मात्र चीजों का क्या किया है, अध्ययन किया है, वो कहीं ना कहीं सफिशिएंट नहीं है। हमारे सौर मंडल का जो मेन पार्ट माना जाता है, मेजर पार्ट माना जाता है, किसको माना जाता है, सूर्य को माना जाता है। सूर्य से जब आप दूर जाते हैं तो क्रम वाइज आपको कुछ ग्रह इस प्रकार से देखने को मिलते हैं। जैसे आप यहाँ पे सबसे पहले बुध ग्रह को देखेंगे, उसके पश्चात आप ग्रह को देखेंगे शुक्र को देखेंगे, उसके बाद ग्रह को आप देखेंगे पृथ्वी को। पृथ्वी वह ग्रह जिसके ऊपर आज हम मौजूद हैं और हमारे ब्रह्मांड का एकमात्र ऐसा ग्रह अभी तक माना जाता है कि जिसके अंदर जीवन मौजूद है, जीवन के साक्ष्य मौजूद हैं। इसके बाद में आप देखोगे यहां से चलोगे तो इसी कंडीशन में आगे जाने पर आपको मिलेगा कौन? मार्स, यानी मंगल ग्रह की हम बात कर रहे हैं। मंगल ग्रह के बाद में आप जाओगे तो यहां पे मिलेगा आपको बृहस्पति, और बृहस्पति जो है वो मान के चले कि हमारा जो सौर मंडल है उसका सबसे बड़ा ग्रह है। अब इस बृहस्पति और मंगल के बीच में कुछ छोटे-छोटे पार्ट्स हैं जो इन ग्रहों से ही टूटकर बने हुए हैं। ये जो पार्ट्स हैं, ये सभी पार्ट्स जो हैं, अब देखिएगा कंडीशन ये है कि भाई ये सभी जो ग्रह हैं ये इस सूर्य के चारों ओर क्या लगाते हैं, चक्कर लगाते हैं। इनके साथ साथ ही ये पार्ट्स भी क्या करते हैं, सूर्य के चारों ओर क्या लगाते हैं, चक्कर लगाते हैं। इन सभी पार्ट्स को हम कहते हैं क्षुद्र ग्रह, या इनको एस्ट्रॉइड भी कह सकते हैं या अवान्तर ग्रह भी कह सकते हैं। इनकी लगभग जो संख्या मानी गई है वो मानी गई है चालीस हजार। अब इन सभी ग्रहों की अपनी एक निश्चित कक्षा होती है, लेकिन इनकी कोई फिक्स कक्षा नहीं है। ये किसी भी ग्रह से किसी भी समय टकरा सकते हैं। ऐसा ही कुछ देखने को मिलेगा आपको दो हज़ार उनतीस के अंदर, जब आप पाएंगे कि भाई हमारा जो पृथ्वी है उसके सबसे नजदीक से जो है गुजरेगा कौन, Apophis नामक क्षुद्र ग्रह। अब ये Apophis हमारे पृथ्वी से टकराएगा नहीं, इसमें डरने की कोई बात नहीं है, ये नहीं टकराएगा, ये पृथ्वी के नजदीक से गुजरेगा। अब पृथ्वी के नजदीक से गुजर रहा है तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है, नासा इसके लिए मिशन क्यों चला रहा है, क्यों इसके बारे में इतना जो है ध्यान दिया जा रहा है कि हम इसका अध्ययन करेंगे, इस बात की भी हम चर्चा करेंगे। देखो ध्यान देना, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि Apophis क्या है। देखो इसका नाम मिस्र के देवता के नाम पर रखा गया है, यानी मिस्र के देवता के नाम पर इसका नाम रखा गया है विनाश का देवता। याद रखना, जो मिस्र के देवता थे विनाश का देवता, उनके नाम के आधार पर यह नाम रखा गया है। देखो पौराणिक कथाओं के अनुसार Apophis को सर्प के आकार के देवता के रूप में दर्शाया गया है। बाकी उस समय उस देवता ने किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं पहुंचाया था। तो कहने का मतलब इसका नाम हो सकता है विनाश का देवता हो, लेकिन आने वाले सौ वर्षों तक ये हमारी पृथ्वी को किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, ऐसा नासा का मानना है। हो सकता है आने वाले कुछ वर्षों के बाद ये इसकी दिशा या हो सकता है इसकी गति में कोई परिवर्तन होता है, तो उस समय हो सकता है कि संभावित टक्कर हमारी पृथ्वी से हो जाए, लेकिन आने वाले सौ वर्षों तक ये हमारी पृथ्वी से नहीं टकराएगा, यानी ये इंश्योर हो जाइए कि वहां से नहीं टकराएगा। यह पृथ्वी की भांति सूर्य की परिक्रमा करता है, यानी जिस प्रकार से हमारा पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहा है, उसी प्रकार से ये जो Apophis है यह भी सूर्य की क्या कर रहा है, परिक्रमा कर रहा है तथा पृथ्वी के नजदीक से गुजरता रहता है। यानी ये पृथ्वी के नजदीक से बहुत बार गुजर चुका है, लेकिन आने वाले जो दो हज़ार उनतीस के अंदर जो है वहां पे भी ये हमारी पृथ्वी के सबसे नजदीक से गुजरेगा। यह लगभग एक हजार फीट यानी लगभग तीन सौ पांच मीटर चौड़ा, ध्यान रखना, क्षुद्र ग्रह है। यदि इसके आकार की हम बात करें तो ये लगभग एक हजार फीट या लगभग जो है तीन सौ पांच मीटर चौड़ा है, जिसे अनेक क्षेत्रों में नग्न आंखों से देखा जा सकता है। जिस समय हमारी पृथ्वी के नजदीक से गुजरेगा उस समय दुनिया के कोई क्षेत्र ऐसे भी होंगे जहां पे हम इसे नग्न आंखों से देख सकते हैं। यानी ये जो है हमारे इतिहास का सबसे महत्वपूर्ण पहलू होगा, ध्यान रखना। Apophis मात्र तीस हजार मील यानी लगभग अड़तालीस हजार दो सौ अस्सी किलोमीटर की दूरी से गुजरते हुए ऐतिहासिक रूप में पृथ्वी के करीब से पहुंचेगा। यानी ये ज्यादा दूर से नहीं गुजरेगा, लगभग अगर बात करें अड़तालीस हजार दो सौ अस्सी किलोमीटर की दूरी से ये गुजरने वाला है। अब नासा इसके बारे में क्या कर रहा है, अध्ययन कर रहा है। अब अध्ययन के पीछे महत्वपूर्ण चीजें क्या हैं कि इन उपग्रहों का लक्ष्य महत्वपूर्ण डेटा इकट्ठा करना है। यह ब्रह्मांड के बारे में हमारी समझ को बढ़ाता है, ब्रह्मांड के बारे में हमारी क्या करता है, समझ को ये बढ़ा देता है। ग्रह रक्षा के लिए रणनीति विकसित करने में जो है सहायता कर सकता है। अब देखो इसके अध्ययन के पीछे और क्या महत्वपूर्ण पहलू हो सकते हैं। जैसे मान लीजिए ये हमारा पृथ्वी है, ये हमारा पृथ्वी है और इसके नजदीक से ये बहुत पास से जो है गुजर रहा है, कौन, Apophis गुजर रहा है। अब ये Apophis जब गुजरेगा तो नासा इसका क्या करेगा, अध्ययन करेगा। अब अध्ययन के पीछे कारण क्या हो सकता है, देखो नासा ने 2004 के अंदर बात कर रहे हैं, देखो ये Apophis जो खोजा गया था ना वो 2004 में खोजा गया था। 2004 के अंदर नासा ने एक ऐसी लिस्ट बनाई थी जो लिस्ट के अंदर उन सभी क्षुद्र ग्रहों के नाम थे जो पृथ्वी से टकरा सकते हैं। लेकिन 2021 आते आते तब तक ये तय हो गया था कि जो Apophis है वो लगातार जो है समय के साथ दूरी बनाता जा रहा है और ये अब ये तय हो गया कि Apophis हमारी पृथ्वी से नहीं टकराएगा। लेकिन अभी भी कुछ ऐसे क्षुद्र ग्रह सूची के अंदर सम्मिलित किए गए हैं जो आने वाले टाइम में पृथ्वी से जो है टकरा सकते हैं। उन सभी की लिस्ट के अंतर्गत ये Apophis भी सम्मिलित था। अब क्या करेगा नासा, जब ये पृथ्वी के नजदीक से गुजरेगा तो इसके जो एनवायरमेंट का है, इसके अलावा इसके स्वभाव का जो है अध्ययन करेगा कि जब भी कोई क्षुद्र ग्रह हमारी पृथ्वी के नजदीक से गुजर रहा है तो उसकी प्रकृति कैसी है, उसका स्वभाव कैसा है, ताकि आने वाले समय में हम इन चीजों से अलर्ट रहें कि कोई ग्रह, कोई क्षुद्र ग्रह जब हमारे ग्रह के नजदीक से गुजरता है तो उसके स्वभाव में, उसकी प्रकृति में किस प्रकार का अचानक परिवर्तन आता है, उसका हम अध्ययन कर सकेंगे, ताकि आने वाले टाइम में हम इन चीजों से सजग रह सकें। जानकारी के लिए बता दूं प्यारे बच्चे, ध्यान देना, अक्टूबर 2015 की बात है। अक्टूबर दो हज़ार, दो हज़ार पंद्रह में जो है नासा ने, ध्यान देना, अक्टूबर 2015 में नासा ने अभी एक मिशन स्टार्ट किया था, एस्टेरॉयड रीडायरेक्शन मिशन। इस एस्टेरॉयड रीडायरेक्शन मिशन का जो उद्देश्य ये है कि भाई जब भी कोई क्षुद्र ग्रह हमारी पृथ्वी के नजदीक से गुजरेगा तो उसकी दिशा में परिवर्तन कर दिया जाएगा। अब मान लीजिए आपके विचार एक ऐसा आ रहा होगा कि अगर कोई क्षुद्र ग्रह हमारी पृथ्वी से टकराता है तो क्या वह भाग नष्ट हो जाता है क्या? नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि हो सकता है वो कुछ एक भाग को कवर करे, लेकिन कंडीशन क्या होती है कि जब भी कोई क्षुद्र ग्रह हमारी पृथ्वी से टकराता है तो जैसे ही एकदम से यहां से टक्कर होगी तो उस कंडीशन में क्या होगा कि यहां पे पृथ्वी वाले इस वाले भाग में जिस भाग से भी टकरा रहा है वहां पे तेजी से ज्वालामुखी विस्फोट होंगे। अब ज्वालामुखी विस्फोट होंगे तो आपको पता है उसके अंदर बहुत सारे धूलकण, गैसें, जलवाष्प वगैरह निकलेंगे।
जब ये इतनी ज्यादा संख्या में यहाँ पे ज्वालामुखी विस्फोट होंगे तो ये जितना भी यहाँ से मैटर निकला है ये पृथ्वी के चारों ओर जाकर क्या हो जाएगा, डिपॉजिट हो जाएगा और इसकी एक अलग से लेयर बन जाएगी। अब जब ये पृथ्वी के चारों तरफ ये लेयर बनेगी तो सर ये लेयर क्या करेगी कि सूर्य से आने वाली किरणों को क्या करेगी, ये बाधित करेगी, यानी ये सूर्य की किरणों को यहाँ पे आने ही नहीं देगी हमारे धरातल पे। और जब सूर्य की किरणें हमारे धरातल पर नहीं आएंगी तो अचानक से ध्यान रखना हिमयुग की शुरुआत होगी। अचानक से किसकी शुरुआत होगी, हिमयुग की शुरुआत होगी। आपको जानकारी के लिए बता दूं, पहले भी ऐसा हमारी पृथ्वी के साथ हो चुका है। आपने देखा होगा कि जिस डायनासोर ने हमारे पृथ्वी के ऊपर 5 करोड़ सालों तक राज किया था और वो एक साल के अंदर समाप्त हो गए थे, क्योंकि उस समय पृथ्वी के ऊपर एक भयानक रूप से हिमयुग की क्या हो गई थी, शुरुआत हो गई थी। तो अगर इस तरीके से मान लीजिए भविष्य में ऐसा कुछ होता है तो उस कंडीशन में हिमयुग वापस आने की क्या है, संभावना है, और उस कंडीशन में पृथ्वी का पूरी तरीके से जो जीवन है वो अस्त व्यस्त या पूरी तरीके से नष्ट हो सकता है। बात की जाए इसी के अंतर्गत ध्यान देना, इसी मिशन के तहत बात कर रहा हूं। आगे चलकर बारह अप्रैल, 12 अप्रैल 2015 को, 12 अप्रैल 2015 को नासा ने एक क्षुद्र ग्रह की खोज की थी। नासा ने एक क्षुद्र ग्रह की खोज की थी जिसका नाम था इकतीस बासठ जीरो एक। ध्यान रखना, नासा ने जो है एक क्षुद्र ग्रह था इकतीस बासठ जीरो एक, इसका नाम जो रखा है ना वो रखा है, ध्यान रखना, मलाला यूसुफजई। तो यह भी आपसे पूछा जा सकता है कि मलाला यूसुफजई जो है वह किस क्षुद्र ग्रह का नाम रखा गया है। तो ध्यान रखना, मलाला यूसुफजई जो क्षुद्र ग्रह का नाम रखा गया है वो रखा गया है इकतीस बासठ जीरो एक का। तो ध्यान रखना ये इंपॉर्टेंट है। अब इसमें क्वेश्चन क्या-क्या बन सकते हैं उनकी हम चर्चा कर लेते हैं एक बार। देखिएगा, सबसे पहले बात की जाए कि पृथ्वी के सबसे नजदीक से गुजरने वाला जो आपके क्षुद्र ग्रह होगा दो हज़ार उनतीस में कौन सा होगा, Apophis होगा। Apophis की जो खोज की गई थी वह दो हज़ार चार में की गई थी और नासा की उस सूची में सम्मिलित है जो पृथ्वी के नजदीक से गुजरने वाले क्षुद्र ग्रहों की सूची है। ये तेरह अप्रैल दो हज़ार उनतीस को पृथ्वी के नजदीक से गुजरेगा। ध्यान रखना इसके अध्ययन के लिए कौन सा अंतरिक्ष यान है, तो ध्यान रखना ओएरिसिस जो है आपके अपेक्स जो अंतरिक्ष यान है वो इसका अध्ययन करेगा। बात की जाए देखो इसी के अंतर्गत ये जो इसका नाम रखा गया है वो किसके नाम पे रखा गया है, मिस्र के देवता के नाम पर रखा गया है, विनाश का देवता, याद रखना। और ये पौराणिक कथाओं के अनुसार है और ये पृथ्वी की भांति सूर्य की क्या कर रहा है, परिक्रमा कर रहा है, याद रखना। और इसमें अंतिम सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो ये याद रखना कि इसका आकार लगभग जो है ना वो एक हजार फीट के आसपास है और ये पृथ्वी के तीस हजार मील की दूरी के नजदीक से जो है ये गुजरने वाला है, ठीक है। इसके अलावा इसके और जो रणनीतिक पहलू थे उनके बारे में मैंने आपको बता दिया है। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसा लगा। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।